Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कैस्ट्रॉल इंडिया लिमिटेड कंपनी के बारे में। इस स्टॉक में हमें क्या करना चाहिए, क्योंकि काफ़ी दिन से स्टॉक में काफ़ी करेक्शन हो चुका है, तो ये स्टॉक में इतना ज़्यादा अभी गेन भी नहीं मिला है। अगर हम देखेंगे तो ये काफ़ी दिन से एक बहुत बड़ा करेक्शन चल रहा है ये स्टॉक में। जिनके पास में ये स्टॉक है तो उनको अभी लॉस बुक करना चाहिए कि ये स्टॉक को होल्ड करके चल सकते हैं और कौन से टारगेट तक चल सकते हैं। इस वीडियो में मैं ज़रूर कोशिश करूंगा आपको इसका एनालिसिस करके क्या कर सकते हैं आगे के लिए, इसके बारे में हम जानकारी लेंगे। फ्रेंड्स, ये वीडियो में आए आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबको ज़रूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप वीडियो देखने से पहले ये सब वीडियो एक बार ज़रूर देख लीजिए, जो कि आपके पोर्टफोलियो में अगर कोई स्टॉक है तो आपको क्या करना है, क्योंकि उसके लिए आपको प्ले लिस्ट में आना है और उस स्टॉक का बेसिक जो जानकारी है वो आप, आप खुद यहाँ पे एनालिसिस करके खुद जान सकते हैं। जैसे कि आप आएंगे यहाँ पे, ये जो प्ले लिस्ट है, प्ले लिस्ट को जरूर विजिट कीजिए। यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू ट्यूटोरियल जो प्ले लिस्ट है, तो यहाँ पे आने के बाद में आपको ये सारे वीडियो दिख जाएगा। यहाँ पे हम स्टॉक कैसे सिलेक्शन करते हैं वो क्राइटेरिया वीडियो जरूर देख लीजिए। मैं क्यों बता रहा हूँ इस चीज़ का, क्योंकि आप खुद एक जज कर सकते हैं कि आप सही स्टॉक में एंटर हुए हैं या तो फिर आप गलत स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में रखें। अगर ये वीडियो आप देखेंगे ना तो आपको परफेक्ट एक नॉलेज मिल जाएगा कि आप अच्छा सा स्टॉक में अभी होल्डिंग करके बैठे हुए हैं, मार्केट सिनारियो की रीजन से स्टॉक में करेक्शन चल रहा है या तो फिर आपका स्टॉक गलत है। ठीक है फ्रेंड्स, ये वीडियो को जरूर देख लीजिए, how to select the stock, ये वाला वीडियो को जरूर देख लीजिए। उसके साथ में हाउ, ये जो दो तीन वीडियो है जरूर इसको देख लीजिए। आपको देखने के बाद में हंड्रेड परसेंट आपको क्लैरिफिकेशन आ जाएगा कि आप जो भी स्टॉक में एंट्री लिए हैं सारे स्टॉक गलत है कि सही है। ठीक है, अब आपको पूछने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। जब आप ये वीडियो देख लेंगे ना, ये एक वीडियो है, ये एक वीडियो है, how to select the stock, दोनों वीडियो है, ये वीडियो जरूर देखेंगे तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। उसके साथ में अगर कुछ ट्रेडिंग व्यू और ट्यूटोरियल हम कैसे सीखते हैं वो अगर सीखना है तो और बाकी आप देख सकते हैं, ये वीडियो भी देख सकते हैं। मूविंग एवरेज कैसे हम सेट करते हैं वो वीडियो भी देख सकते हैं। स्क्रीनर डॉट इन कैसे यूज करते हैं, ये स्क्रीनर डॉट इन वाला वीडियो जरूर देखिए फ्रेंड्स। मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि बार बार मतलब आप किसी को पूछने की जरूरत नहीं। यहाँ पे इतना बढ़िया से स्क्रीनर डॉट इन का डाटा दिया हुआ है, आप अगर खुद चेक करेंगे ना बहुत बढ़िया सा क्लैरिटी मिल जाएगा आपको। ठीक है, वो वीडियो जरूर देख लीजिए। उसके साथ में ये वाला आर एस आई हम कैसे सेट करते हैं, आर एस आई इंडिकेटर कैसे हम देखते हैं, ये वीडियो भी जरूर देखिए। ये जब आप देखेंगे ना तो आपको बिल्कुल क्लैरिटी समझ में आ जाएगा। आपको किसी के पीछे पूछने की जरूरत नहीं है कि ये स्टॉक में हम क्या करें, कौन से जगह पे एंट्री लें। ठीक है ना, तो आप खुद जज कर सकते हैं और खुद, खुद आप एक अच्छा सा नॉलेज आपको मिल सकता है फ्रेंड्स। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और ये भी वीडियो जरूर देखिए, अगर आपके पास में टाइम है, आप ये पोर्टफोलियो रिव्यू वाला वीडियो जरूर देख लीजिए। इसमें अगर आप देखेंगे ना, इसमें ग्यारह जो कि 11 पोर्टफोलियो इसमें रिव्यू किया हुआ है। इसमें काफ़ी सारा पोर्टफोलियो है जो कि बहुत फंडामेंटल स्ट्रांग पोर्टफोलियो है और पोर्टफोलियो को कैसे डाइवर्सिफिकेशन करके रखते हैं, उन्होंने बढ़िया से डाइवर्सिफिकेशन भी किए हैं। दो तीन पोर्टफोलियो है तो ऐसे ज़बरदस्त पोर्टफोलियो है और बाकी कुछ पोर्टफोलियो तो वहाँ पे आपको देखने से बहुत बढ़िया से आपको एक नॉलेज मिलेगा कि पोर्टफोलियो कैसे अच्छा पोर्टफोलियो बिल्ड करते हैं और उन्होंने क्या क्या मिस्टेक किया, आप खुद पकड़ सकते हैं कि ऐसा मिस्टेक नहीं करना चाहिए Stock Market में। आप जब देखेंगे आपका खुद का नॉलेज बढ़ेगा, आप दूसरे को भी बोल सकते हैं कि ऐसा नहीं करना है, ऐसा करना है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज जो बात करेंगे हम कैस्ट्रॉल इंडिया के बारे में, अगर हम कैस्ट्रॉल इंडिया के बारे में बात करेंगे, ये एक लुब्रिकेंट कंपनी है, आप सबको मालूम है। तो ये जो कंपनी काम करते हैं कैस्ट्रॉल इंडिया, ये बेसिकली जो काम करते हैं business of manufacturing and marketing of automotive and industrial lubricant and related service. ये लुब्रिकेंट बिजनेस में है। उसके अगर हम देखेंगे यहाँ पे the company manufacturing and sales various kinds of oil lubricant and other fluid of car, motorcycle and commercial vehicle and others. ये जो कंपनी है तो इनका थ्री मैन्युफैक्चरिंग यूनिट भी है। अगर हम देखेंगे यहाँ पे थ्री मैन्युफैक्चरिंग प्लांट इंडिया में है, जो कि एक महाराष्ट्र में है और एक वेस्ट बंगाल में है, वेस्ट बंगाल में है पहाड़पुर और एक है सिलवासा में है। तो अगर हम ये कंपनी का बात करेंगे तो ये एक लुब्रिकेंट कंपनी है। तो इस कंपनी का जो मार्केट कैप है 12,500 करोड़ का मार्केट कैप है। कंपनी का पीई अगर हम देखेंगे 16.6 का पीई है। कंपनी का आरओसी अगर देखेंगे 56 का आरओसी है, बहुत बेहतरीन आरओसी है। और कंपनी देखिए डेट फ्री कंपनी है, बिल्कुल जबरदस्त डेट फ्री कंपनी है। लेकिन उसके बावजूद में गिरावट क्यों चल रहा है, उसका भी तो रीजन हम समझेंगे। अगर हम देखेंगे यहाँ पे प्रमोटर प्लेस देखेंगे तो जीरो है। अगर ऑल टाइम हाई देखेंगे 272 का है, अभी बिल्कुल 50% से नीचे भी बहुत बड़ा करेक्शन है। अभी 126 पे अभी स्टॉक चल रहा है। अभी अगर हम 52 वीक हाई देखेंगे तो यहाँ पे 155 का 52 वीक हाई है। अगर लाइफ टाइम हाई देखेंगे तो 272 के पास में है यहाँ पे। अगर स्टॉक में हम प्रॉफिट देखेंगे, क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे, क्वार्टरली रिजल्ट अभी 1073 करोड़ का अभी सितंबर में सेल्स हुआ है, जो कि पिछला सितंबर में 883 करोड़ का सेल्स हुआ था। सेल्स में ईयर ऑन ईयर में अगर देखेंगे थोड़ा सा इंप्रूवमेंट भी है। अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी देखेंगे वहाँ पे भी इंप्रूवमेंट नजर आ रहा है। तो अगर हम प्रॉफिट की बात करेंगे तो यहाँ पे लास्ट सितंबर में 205 करोड़ का प्रॉफिट था। अभी अगर देखते हैं यहाँ पे 186 करोड़ का प्रॉफिट है। प्रॉफिट में थोड़ा सा डिक्लाइन हुआ है 10%। अगर हम यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर का प्रॉफिट देखेंगे तो यहाँ पे एक डिक्लाइन बिल्कुल नजर आ रहा है। अगर हम लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम प्रॉफिट देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे सेल्स जो हुआ है लास्ट चार क्वार्टर में 4037 करोड़ का सेल्स हुआ है। सेल्स तो बढ़िया से सेल्स हुआ है। अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करेंगे यहाँ पे 757 करोड़ का नेट प्रॉफिट है लास्ट चार क्वार्टर में, जो कि इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा ग्रोथ नज़र नहीं आ रहा है। अगर 2019 का भी हम देखेंगे, 2019 में भी यहाँ पे 827 करोड़ का था, अभी 757 करोड़ है। तो लास्ट अगर हम देखेंगे यहाँ पे दिसंबर 2020 को यहाँ पे 583 करोड़ का था, अभी थोड़ा सा ग्रोथ नज़र आ रहा है। लेकिन अगर हम लास्ट कुछ साल का अगर कंपैरिजन करेंगे, इतना ज़्यादा ग्रोथ नज़र नहीं आ रहा है। अगर हम बैलेंस शीट की बात करेंगे तो यहाँ पे बैलेंस शीट में तो बढ़िया सा ग्रोइंग हो रहा है। अगर रिजर्व की बात करेंगे, यहाँ पे 2017 को 526 करोड़ का रिजर्व था, तो 2018 को 671 करोड़, उसके बाद में 2019 को 872 करोड़, उसके बाद में 2020 बीस, बीस को यहाँ पे 920 करोड़, उसके बाद में 1014 करोड़ का रिजर्व है। रिजर्व तो बहुत बढ़िया से ग्रोइंग होते जा रहा है। अगर हम बोरोइंग की बात करेंगे तो डेट फ्री कंपनी है, कंपनी का ऊपर एक रुपये का भी कर्जा नहीं है। ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव फैक्टर है। अगर हम प्रमोटर का होल्डिंग का बात करेंगे फ्रेंड्स, 51% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, तो एक बहुत बढ़िया सा होल्डिंग है कैस्ट्रॉल लिमिटेड का। अगर हम एफ आई की बात करेंगे तो 12% का एफ आई के पास में भी होल्डिंग है। अगर हम यहाँ पे डी I A की बात करेंगे, यहाँ पे 16.4% का होल्डिंग है, पब्लिक के पास में 20% का होल्डिंग है। होल्डिंग तो एक डिसेंट होल्डिंग नजर आ रहा है। यहाँ पे अगर कुछ मंथ से देखेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे एफ I का स्टेक भी थोड़ा सा इंक्रीज होते जा रहा है, तो एक, एक पॉजिटिव साइन है। अगर कंपनी का टिकर टिप में अगर हम आते हैं, यहाँ पे देखते हैं कंपनी का जो वैल्यू है इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे ट्रेडिंग हो रहा है, ठीक है। अगर एंट्री पॉइंट देखेंगे तो गुड बता रहा है, तो कंपनी का आज सच कोई प्रॉब्लम नहीं है, नो रेड फ्लैग जोन। तो कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे चार्ट पैटर्न में आके, तो यहाँ पे देखिए अगर किसी ने इन्वेस्टमेंट यहाँ पे किया हुआ है 2008 से लेके, 2008 से अगर हम चार्ट पैटर्न ओपन करके देखते हैं, यहाँ पे इतना ज़्यादा ग्रोथ भी नहीं आया। अगर जहाँ पे और काफ़ी सारा स्टॉक है जहाँ पे 15 टाइम्स 20 टाइम्स रिटर्न दे चुका है 10-12 साल में, यहाँ पे ये एक स्टॉक है जो कि 2007 से अगर हम चार्ट पैटर्न में देखते हैं, यहाँ पे कितना परसेंटेज का रिटर्न दिया है फ्रेंड्स, देखिए ओनली 287% का रिटर्न है, जो कि अगर किसी ने 2007 से लेके अभी तक इन्वेस्टमेंट किया हुआ है 14 साल में, तो इतना बड़ा सा पॉजिटिव फैक्टर नहीं, इतना बड़ा सा रिटर्न तो इसको हम नहीं मान सकते हैं। लेकिन स्टॉक में कितना परसेंटेज का फॉल आया वो जरूर हम चेक करेंगे। जब 2014 से हम देखेंगे तो ये स्टॉक में ऑल टाइम हाई था दिसंबर में, उसके बाद में जब स्टॉक में करेक्शन आया है तो वहाँ से ऑल टाइम हाई से लेके स्टॉक अभी जो ट्रेडिंग हो रहा है यहाँ पे 53-54% का करेक्शन पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। अभी आपका मन में यही सवाल है, काफ़ी सारा फ्रेंड्स का मन में वही सवाल है, स्टॉक में हम लोग ने एंट्री करके बैठे हुए हैं 3-4 साल से, तो हमें क्या करना चाहिए, स्टॉक में बने रहना चाहिए कि निकल जाना चाहिए? फ्रेंड्स अगर हम देखेंगे स्टॉक ग्रोथ के हिसाब से तो इतना ग्रोथ तो नज़र नहीं आ रहा है, या तो फिर रिजल्ट तो इसी हिसाब से इतना बड़ा रिजल्ट फैक्टर तो इतना बड़ा ग्रोइंग नज़र नहीं आ रहा है कि स्टॉक में आपको Multibagger रिटर्न दे सकता है, ऐसा तो बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा है। लेकिन अगर आप swing trade के लिए अगर आपने इसमें पोजीशन बना के रखे हुए हैं, मेरे हिसाब से अगर हम देखेंगे तो आपको अभी देखिए आरएसआई का जहाँ तक बात करेंगे, आरएसआई भी 46 के पास में है।
आपको ये स्टॉक में फ्रेश इन्वेस्टमेंट नहीं करना है फ्रेंड्स, क्योंकि ये स्टॉक में अगर देखेंगे तो यहाँ पे अगर हम वन मंथ्स का चार्ट पैटर्न ओपन किए हुए हैं, अभी एक वन डे का चार्ट पैटर्न ओपन करके देखेंगे फ्रेंड्स, ये स्टॉक देखिए यहाँ पे इतना बड़ा सा कुछ यहाँ पे ये नहीं है कि ये स्टॉक में एक अच्छा सा रिटर्न आपको मिल सकता है लॉन्ग टर्म में, ऐसा तो है नहीं। लेकिन अगर आपको swing trade करना है ये स्टॉक को swing trade के लिए हाँ आप जरूर कर सकते हैं, क्योंकि ये स्टॉक swing trade में आपको ऐसा नज़र बिल्कुल आ सकता है कि यहाँ तक नज़र आ सकता है ये स्टॉक, जहाँ पे 2020 से पहले जब स्टॉक का प्राइस जहाँ पे चल रहा था वो लेवल तक जरूर एक बार आ सकता है। लेकिन अगर आपने कहीं पे यहीं पे कहीं पे इन्वेस्टमेंट करके रखे हुए हैं, अभी फिर भी आपको इतना ज़्यादा प्रॉफिट नहीं मिला है, आपको थोड़ा होल्ड करना पड़ेगा यहाँ तक, ठीक है। स्टॉक का ये जो प्राइस है ना, ये प्राइस कभी भी आ सकता है, क्योंकि देखिए ये जो प्राइस है ना 154 का जो लेवल है वो कभी भी आ सकता है, क्योंकि स्टॉक यहाँ पे देखिए यहाँ पे इस लेवल में कई बार भी यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया है, यहाँ पे भी स्टॉक एक बार रेजिस्टेंस फेस करके नीचे आ चुका है, यहाँ पे भी एक बार रेजिस्टेंस फेस किया है। तो इस हिसाब से स्टॉक का ये जो लेवल है ना, ये लेवल तक आ सकता है। अगर आपने यहीं पे कहीं पे इन्वेस्टमेंट करके काफ़ी दिन से बैठे हुए हैं, या तो फिर यहीं पे कहीं पे इन्वेस्टमेंट करके काफ़ी दिन से बैठे हुए हैं, आपको अभी लॉस बुक नहीं करना है फ्रेंड्स, या तो फिर थोड़ा सा प्रॉफिट में आपको नहीं निकलना है। जब इतना दिन गुजार लिए, इतना दिन जब आपने इंतजार किए हैं ये स्टॉक में, हो सकता है ये स्टॉक में आपको सिक्स मंथ्स में यहाँ तक टारगेट आ सक-, आ सकता है, जो कि 154 तक तो टारगेट इसका अचीव हो सकता है। लेकिन अगर आपको उसके लिए थोड़ा वेट करना पड़ेगा। अगर स्टॉक का हम बात करेंगे बिल्कुल सपोर्ट के पास में चल रहा है, ऐसा तो यहाँ पे तो सपोर्ट तो एक बार टूट भी चुका था। अगर हम यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे तो एक बार सपोर्ट टूट भी चुका था। देखिए यहाँ पे एक बार सपोर्ट भी टूट चुका था, जो कि इसका जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था 127 के पास में सपोर्ट तोड़ के नीचे आ चुका था, लेकिन उसका नेक्स्ट डे यहाँ पे फिर बुलिश कैंडल बन के फिर जा चुका है। उसके बाद में अभी भी वही सपोर्ट के नीचे चल रहा है, ठीक है। अगर आपके इस स्टॉक में पोजीशन है फ्रेंड्स, अभी लॉस बुक मत कीजिए, क्योंकि कंपनी का ऊपर इतना बड़ा नेगेटिव फैक्टर कुछ नजर नहीं आ रहा है। हाँ, प्रॉफिट इतना ज़्यादा ग्रोइंग हो नहीं पा रहा है, लेकिन इस हिसाब से अगर हम देखेंगे प्रमोटर डेट फ्री है, डेट फ्री कंपनी है। आरओसी देखिए, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड अगर देखेंगे तो 56 का है, बहुत बेहतरीन है, ठीक है। और यहाँ पे मार्केट कैप देखिए 12,000 करोड़ का मार्केट कैप है, इतना कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। अगर डिविडेंड का परसेंटेज देखेंगे तो आप तो चौंक जाएंगे। यहाँ पे डिविडेंड का परसेंटेज देखिए, डिविडेंड यील्ड 2.37% का डिविडेंड यील्ड है। अगर किसी के पास में ये स्टॉक है 126 रुपीज़ का स्टॉक है, यहाँ पे डिविडेंड उनको ढाई, ढाई परसेंट मिल रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पे ढाई रुपीज़ का उनको डिविडेंड मिल रहा है, ढाई तीन रुपीज़ का डिविडेंड मिल रहा है। तो जहाँ पे एफडी में हमें फोर परसेंटेज का, जहाँ पे सॉरी सिक्स परसेंटेज का जहाँ पे हमें एफडी में रिटर्न मिलता है, यहाँ पे थ्री परसेंटेज का तो डिविडेंड मिल जाता है। तो इसीलिए स्टॉक कोई बुरा नहीं है, अगर लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट है आपको तो डिविडेंड मिल रहा है, आप अभी बने रहिए, जब तक आपको टारगेट अचीव नहीं हुआ है तब तक आप रुकिए। तो जब टारगेट एक बार अचीव हो जाएगा उसके बाद में निकल जाइए, क्योंकि मेरे हिसाब से आपको लॉस बुक करके इस स्टॉक में कोई फ़ायदा नहीं है। कंपनी ये तो बढ़िया सा कंपनी है, प्रमोटर प्लेज भी नहीं है, डेट फ्री कंपनी है, ठीक है, लॉस मेकिंग कंपनी भी नहीं है, प्रॉफिट प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है। इसमें अगर आप बने रहेंगे थोड़ी दिन में आपको ये टारगेट जरूर अचीव हो सकता है, जो कि ट्वेंटी परसेंटेज का गेन है यहाँ पे। लेकिन आपको फ्रेश इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। अगर आप सोच रहे हैं कि ट्वेंटी परसेंटेज का गेन का मतलब आपको फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना है, फ्रेश इन्वेस्टमेंट के लिए हमारे पास में बहुत स्टॉक है फ्रेंड्स, कोई एक स्टॉक थोड़ी है। ये ये टारगेट जरूर आपको अचीव हो सकता है 154 का लेवल। अगर आप नेक्स्ट लेवल की बात करेंगे, नेक्स्ट लेवल भी जरूर अचीव हो सकता है, लेकिन उसके लिए थोड़ा टाइम भी लग सकता है। नेक्स्ट जो लेवल है, नेक्स्ट लेवल में अगर आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है, वो वन यहाँ पे देखिए नेक्स्ट जो लेवल है यहाँ पे कई बार स्टॉक ने रेजिस्टेंस फेस किया है, ठीक है, ये लेवल तक भी जरूर जा सकता है अगर थोड़ा दिन आप इंतजार करेंगे तो, ठीक है। एक साल अगर इंतजार करेंगे, ये जो टारगेट है 168 तक जरूर जा सकता है, लेकिन उसके लिए थोड़ा वक्त आपको लग सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। लेकिन अगर आपको अच्छा सा स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है, पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन रखना है, ये सब वीडियो आपको देखना जरूरी है। थोड़ा सा अगर आप वीडियो थोड़ा देखेंगे, सम, समझेंगे तो आपको Stock Market में बिल्कुल भी लॉस नहीं होगा। आप बढ़िया सा पोर्टफोलियो बना के बहुत अच्छा से गेन ले सकते हैं। फ्रेंड्स ये वीडियो काफ़ी सारा वीडियो है जो जब आपको अगर लॉस हो रहा है तो आप देख लीजिए वीडियो कौन सी जगह में आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है, आपको जरूर नॉलेज मिल जाएगा। बाकी उसके अलावा अगर आप Stock Market में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं फ्रेंड्स, अगर न्यूली आप मेरा वीडियो देख रहे हैं, आपको इन्वेस्टमेंट करना है फ्रेंड्स, ये स्टॉक में बिल्कुल आप इन्वेस्टमेंट कीजिए। ये जो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना है फाइव थाउजेंड रुपये एस I P करके हम कैसे एक अच्छा सा पोर्टफोलियो बिल्ड कर सकते हैं, अच्छा एक वेल्थ बना सकते हैं, ये वीडियो को जरूर देखिए और आपके फ्रेंड्स लोग के साथ में भी शेयर कीजिए, क्योंकि अभी Stock Market में करेक्शन चल रहा है। अभी अगर काफ़ी सारे फ्रेंड्स को अगर आप बोलेंगे कि Stock Market में भाई इन्वेस्टमेंट करो, अच्छा सा वेल्थ बनता है, अगर ये वीडियो दिखा के उनको अगर आप मोटिवेट करेंगे तो Stock Market में अच्छा अच्छा स्टॉक लेके अपना पोर्टफोलियो में रख के एक अच्छा सा वेल्थ बना सकते हैं। मैं नहीं बोल रहा हूँ कि ट्रेडिंग करो, उनके पास में टाइम नहीं है ना, तो इन्वेस्टमेंट कीजिए। मैं नहीं बोल रहा हूँ कि एक लाख रुपए लगा लो, चाहे पाँच हज़ार रुपये लगाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अच्छा सा वेल्थ बनना चाहिए। Stock Market में उनका कॉन्फिडेंस बिल्ड होना चाहिए, ठीक है। जब आप इनकम कर सकते हैं, जब आप अपना पोर्टफोलियो को ग्रो कर सकते हैं, दूसरे को भी मोटिवेट कीजिए ताकि वो भी इन्वेस्टमेंट करके एक अच्छा सा वेल्थ बना सकते हैं फ्रेंड्स। ऐसा मैं नहीं किसी को नहीं बोल रहा हूँ कि सारा टोटल जो जो भी कैपिटल आपके पास में सब लगाओ, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन कुछ तो कुछ तो कीजिए। एटलीस्ट आपका आप, आपके पास में अगर आपके पास में एक लाख है, दस हज़ार रुपये तो इन्वेस्टमेंट कीजिए। अभी का एक मौका है ना, जब निफ्टी करेक्शन में चल रहा है, अभी का मौके पे अगर फायदा नहीं उठाना है, जब निफ्टी ऑल टाइम हाई पे चलेगा उस टाइम पे फिर इन्वेस्टमेंट करके क्या फायदा है। अभी हिंदुस्तान यूनिलीवर को देख लीजिए, तो ये स्टॉक का आप बाय नहीं करेंगे, रिलायंस का आप बाय नहीं करेंगे तो कैसे होगा, आईआरसीटीसी को आप बाय नहीं करेंगे कैसे होगा। अभी बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी दे रहा है यहाँ पे हनीवेल ऑटोमेशन है, कौन सा स्टॉक बुरा है? सारे स्टॉक जबरदस्त स्टॉक है। बजाज फाइनेंस हुआ, ये सब स्टॉक में अभी करेक्शन चल रहा है। पीडीलाइट हुआ, कितना बार बता चुका हूँ। यहाँ पे इन्फोएज के बारे में बता रहा हूँ। यहाँ पे बहुत बढ़िया बढ़िया अपॉर्चुनिटी है फ्रेंड्स। ये सब वीडियो आप खुद देखिए, दूसरे को भी शेयर कीजिए, ताकि उन लोग का भी कुछ अच्छा सा थोड़ा सा नॉलेज बढ़ सकता है, वो भी थोड़ा सा अच्छा सा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आप अपना लिंक भी शेयर कीजिए उनके साथ में। अगर आपके पास में ZERODHA का लिंक है तो आप उनको इन्वाइट कीजिए, तो वो लिंक से ओपन करेंगे तो आपको भी पॉइंट मिलेगा। आप उसको वो लिंक में से आप अपना ये एनालिसिस के लिए ये सॉफ्टवेयर यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। क्योंकि ऐसा भी इनका फीचर है, जब आपका कुछ पॉइंट बनता है ना, वो पॉइंट को आप यूज करके ये इसका प्रो वर्जन भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे प्रो वर्जन जब लेंगे ना तो यहाँ पे सब दिखाएगा कि कौन सा लेवल तक आपका स्टॉक जा सकता है, ये सब शो करता है, ठीक है ना। क्योंकि मैंने लिया हुआ था थ्री मंथ्स के लिए, लेकिन आज सच मैंने जब टेक्निकल एनालिसिस तो मुझे पता है, तो इसलिए वही टेक्निकल एनालिसिस जिसको मालूम है तो वही सेम लेवल दिखाता है। लेकिन फिर भी आपको अगर लर्निंग कर रहे हैं ना तो आप वहीं से आप अगर तीन चार आदमी को शेयर कर दिए तो वहाँ पे आपको जो पॉइंट बनता है ना, वो पॉइंट से आप तो भले आपको इनकम नहीं हो सकता, इनकम जनरेट नहीं हो सकता है, क्योंकि उसमें तो आपको कुछ ब्रोकरेज वगैरह कुछ नहीं मिलेगा, ओनली आपको पॉइंट्स मिलेगा। वो पॉइंट्स में से आप रिडीम करके यहाँ पे टिकट टिप का आपने ले सकते हैं, यहाँ पे प्रो वर्जन थ्री मंथ्स के लिए लेके आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। आप ऐसा ही कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, आपको कोई शर्म आने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम किसी को चोरी चारी नहीं कर रहे हैं, ठीक है ना। वो वैसे भी तो डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं ZERODHA पे जाके। ZERODHA अच्छा सा ट्रस्टेड ब्रांड है, क्योंकि हम खुद यूज करते हैं, हम उसी दूसरे को भी वही रिकमेंड करेंगे, ठीक है। ये सारे वीडियो खुद देख लीजिए और उनको भी शेयर कीजिए जो अच्छा अच्छा वीडियो है। ऐसा नहीं कि हर कोई swing trade stocks को शेयर करने की जरूरत नहीं, क्योंकि न्यूली कोई इन्वेस्टमेंट कर रहा है ना, उनको ये वीडियो शेयर कीजिए। यहाँ पे ट्वेंटी beststocks हुआ, यहाँ पे आपका ये लमसम लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो का ये जो स्टॉक हुआ, यहाँ पे फाइव स्टॉक्स हुआ, ये सब स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने के लिए उनको बोलिए ना, बहुत अच्छा सा वेल्थ बनता है। लेकिन पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन जरूर रखना है, ठीक है। पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन कैसे करना है, कैसे ये करना है, अगर आपको थोड़ा सा मालूम है तो आप उनको भी थोड़ा सा गाइड कीजिए, उनका भी थोड़ा सा अच्छा भला हो जाएगा, ठीक है। वो भी Stock Market में इन्वेस्टमेंट करेंगे, अच्छा वेल्थ बनाएंगे, आपके साथ में वो भी ग्रो होंगे, ठीक है। तो आपको आगे जाके ब्लेसिंग भी देंगे, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड्स अभी कोई लॉस बुक करने की जरूरत नहीं है। आगे अभी अगर आपके पास में सरप्लस मनी है, बहुत अच्छा अच्छा स्टॉक है जो कि बहुत बढ़िया सा चीप वैल्यूएशन पे मिल रहा है, वहाँ पे इन्वेस्टमेंट कीजिए। अभी आपको अभी ये स्टॉक में जब करेक्शन चल रहा है ना, उस टाइम पे घबराने की जरूरत नहीं है। मैं बोल रहा हूँ ना, मेरा भी पोर्टफोलियो में भी नेगेटिव रिटर्न दे रहा है, तो क्या करना है इस टाइम पे, सिर पेट के मतलब टेंशन लेके कोई फायदा नहीं है। अभी इस टाइम पे कूल कूल रहने का, ठीक है, इस टाइम पे कूल रहने का, ओनली इन्वेस्टमेंट करने का। हम कोई डायरेक्टली यहाँ पे हम कोई ये नहीं कर रहे हैं कि यहाँ से अगर सैलरी नहीं आए तो यहाँ से अगर पैसे नहीं आए, यहाँ पे अगर प्रॉफिट नहीं हुआ तो हमारा घर नहीं चलेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। हम तो यहाँ पे वेल्थ क्रिएशन के लिए आए हैं, हमारा ये पार्ट टाइम है, हम यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे, वेल्थ क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो इसीलिए आप बिल्कुल शांति से यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते जाइए। अभी का जो सिनेरियो है बहुत बढ़िया बढ़िया स्टॉक है, बहुत बढ़िया बढ़िया वैल्यूएशन पे मिल रहा है, इन्वेस्टमेंट करिए, बहुत बढ़िया से वेल्थ बनता है फ्रेंड्स, ठीक है। वीडियो को जरूर लाइक कीजिए फ्रेंड्स, और चैनल पे अगर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो, वीडियो वगैरह अच्छा अच्छा वीडियो जो आपको अच्छा लगता है वो फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए, उनको भी मोटिवेट कीजिए, अच्छा अच्छा स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करके एक अच्छा सा वेल्थ बनाएंगे, ठीक है। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।